नमस्कार दोस्तों, Learning Book पे आप सभी का स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। भारतीय भूगोल पर यह आठवां सेट है, जिसके अंतर्गत हम लोग भारत के पर्वतीय दर्रों को कवर करेंगे। प्रश्नोत्तर को शुरू करें उससे पहले मैं आपको बता दूँ, लेखपाल के लिए बावन सौ पदों पे वैकेंसी आ रही है और साथ ही साथ आज कुछ महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। तो वो ये रहा आपके सामने, आज के पेपर में था। सरकार ने रिक्त पदों का ब्यौरा जुटाया। समूह क ख ग घ व के रिक्त पदवार विभागों ने दी जानकारी। अब तय होगा इस वर्ष रिक्त पद भरे जाएँ या स्थगित रखे जाएँ। तो सरकार ने जो वैकेंसी रिक्त पद खाली हैं उत्तर प्रदेश में, उनका पूरा ब्यौरा ले लिया है। अब इसमें कौन से पद भरे जाएँगे, कौन से पद खाली रहेंगे, ये सरकार के ऊपर डिपेंड है। सरकार या कोई बीच का रास्ता निकालती है, कुछ पदों को भरती है जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, या कुछ पदों को छोड़ देती है, ये आने वाले दिनों में क्लियर हो जाएगा। लेकिन फ़िलहाल आप लोगों को मैं बता दूँ कि लेखपाल सौ, लेखपाल के बावन सौ पद जो कि बिल्कुल क्लियर हैं, लॉकडाउन के बाद नोटिफिकेशन आ जाएगा और दो तीन महीने में उसका exam भी हो जाएगा। तो उसको ध्यान में रख के अपनी तैयारी करिए। और दोस्तों 2020 आपका किसी तरह इसमें एक नौकरी लेने का प्रयास करिए, खुद को जिन जीवन देने के लिए एक नौकरी लेने का प्रयास करिए और उसके बाद अपने सपनों को पूरा करिएगा। फिलहाल एक नौकरी के लिए आप लोग 2020 में लग जाइए। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूँ, आप इस चैनल के टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, साथ ही साथ आप इस आईडी पे मुझे ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं, जहाँ पे आपको इस वीडियो की पीडीएफ और नोटिफिकेशन और तमाम जानकारियाँ, करंट न्यूज इवेंट मिलते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों के बीच इस वीडियो को शेयर करिए, वीडियो को अंत तक देखिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं अब। तो दोस्तों ये रहा हमारा पहला प्रश्न और ये आज का वीडियो भारतीय पर्वतीय दर्रों पर आधारित है। मैंने पहले भी कहा है कि हम लोग topic wise question answer form में कवर करते हुए चल रहे हैं, जिससे किसी भी टॉपिक से कोई भी प्रश्न छूटने की संभावना नील हो जाती है। तो चलिए पहले क्वेश्चन को देखते हैं। आर्यों ने भारत में किस दर्रे से होकर प्रवेश किया था? Option A Khyber, option B Bolan, option C Karakoram, option D Shipki. आपके पास समय है, आप लोग आंसर करने का प्रयास करिए, उसके बाद उत्तर आपके सामने होगा। तो जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं खैबर, तो आप लोग बिल्कुल सही है। आर्यों ने भारत में खैबर दर्रों से प्रवेश किया था। और यह लोकेशन भी कई बार पूछ दिया जाता है कि खैबर दर्रे की स्थिति क्या है भविष्य में, ए, वर्तमान में। तो यह अब पाकिस्तान में स्थित है खैबर दर्रा। चलिए दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
हिमाचल प्रदेश में स्थित दर्रा है। एसएससी 2011 में पूछा गया प्रश्न। दर्रों पर आपको आपको हर प्रश्न पत्र में जिस, जहाँ 20-25 क्वेश्चन जीएस के रहते हैं, वहाँ पे भारतीय दर्रों से एक प्रश्न ज़रूर पूछ लिया जाता है, क्योंकि काफ़ी कंफ्यूजिंग रहता है। तो हिमाचल प्रदेश में स्थित दर्रा है। चलिए ऑप्शन आपके सामने है और आंसर देखते हैं। तो जी हाँ, अगर आप लोग आंसर शिपकिला दर्रा के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। और शिपकिला दर्रा भारत के हिमाचल प्रदेश के किन्नौर ज़िले को तिब्बत के जांदा ज़िले से जोड़ता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। जवाहर सुरंग नाम किस प्राकृतिक पर्वतीय दर्रे को दिया गया है? जवाहर सुरंग नाम किस प्राकृतिक पर्वतीय दर्रे को दिया गया है? ऑप्शन ए पीर पंजाल, ऑप्शन बी बुंदिल पीर दर्रा, ऑप्शन सी बनिहाल दर्रा, ऑप्शन डी शिपकिला दर्रा। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल गलत हैं और सही आंसर है सी बनिहाल दर्रा। बनिहाल दर्रा कश्मीर घाटी को जवाहर सुरंग के माध्यम से जम्मू के रास्ते शेष भारत से जोड़ता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं, चौथे क्वेश्चन की तरफ़। निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा पश्चिमी घाट पर्वतमाला में स्थित नहीं है? तो पश्चिमी घाट पर्वतमाला में जो दर्रा स्थित नहीं है आपको उसकी पहचान करनी है। शुरू के तीन ऑप्शन अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको जरूर सही लग रहे होंगे। और चौथा ऑप्शन डी पीपली घाट या पश्चिमी घाट पर्वतमाला में स्थित नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पीपली घाट दर्रा किस पर्वतीय भाग में स्थित है? जी देखिए पीपली घाट दर्रा की लोकेशन अब इस क्वेश्चन से आप लोग को पता चल जाएगी। तो ऑप्शन ए पश्चिमी घाट, ऑप्शन बी पूर्वी घाट, ऑप्शन सी विंध्याचल श्रेणी, ऑप्शन डी अरावली। तो ऑप्शन ए तो आप वैसे ही हटा दीजिए, पश्चिमी घाट का भाग नहीं है। आप तीन ऑप्शन बचते हैं और आप लोग आंसर करने का प्रयास करिए। दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है। और डी अरावली, पीपली घाट दर्रा अरावली पर्वतीय पर्वतीय श्रेणी का भाग है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जोजिला दर्रा जोड़ता है श्रीनगर और लेह को, कलिम्पोंग और लासा को, चंबा और स्पीति को, अरुणाचल प्रदेश और लासा को। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है। जोजिला दर्रा श्रीनगर और लेह को जोड़ता है। जोजिला जम्मू और कश्मीर में जास्कर श्रेणी में स्थित एक प्रसिद्ध दर्रा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
पालघाट दर्रा निम्नलिखित में से किन दो राज्यों को जोड़ता है? Option A Kerala Tamil Nadu, option B Karnataka Tamil Nadu, option C Andhra Pradesh Tamil Nadu, option D Kerala Karnataka Kerala. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं आप लोग बिल्कुल सही है। पालघाट दर्रा निम्नलिखित में से केरल और तमिलनाडु राज्य को जोड़ता है। पालघाट दर्रा पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणी का एक बड़ा दर्रा है और इसकी स्थिति जो है केरल राज्य में है। पालघाट दर्रा जो आपका केरल राज्य में पड़ेगा। चलिए आठवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तूजू दर्रा भारत को किस देश से जोड़ता है? ऑप्शन ए चीन, option B Myanmar, option C Nepal, option D Bhutan. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन बी के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है। तूजू दर्रा भारत को म्यांमार के साथ जोड़ता है। तूजू दर्रा मणिपुर में म्यांमार की सीमा पर स्थित है। इस दर्रे से होकर म्यांमार के लिए मार्ग जाता है। चलिए तूजू दर्रा की स्थिति आप लोग मणिपुर जान लीजिए, क्योंकि तूजू दर्रा कहाँ स्थित है ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है और काफ़ी इंपॉर्टेंट दर्रा है। हालांकि ये दर्रा उन्नीस सौ बासठ जो चीन के साथ युद्ध हुआ था उसके बाद बंद कर दिया गया है, लेकिन एग्जाम में काफ़ी घूमता रहता है ये क्वेश्चन। और अगर आप लोग ऑप्शन सी के साथ जा रहे हैं सिक्किम, तो आप लोग बिल्कुल सही है। नाथुला दर्रा सिक्किम राज्य में स्थित है। यह हिमालय का एक पहाड़ी दर्रा है जो सिक्किम को तिब्बत में चुम्बू घाटी से जोड़ता है। चुम्बू घाटी से जोड़ता है। सिक्किम तिब्बत में जो चुम्बू घाटी है उससे जोड़ता है। नाथुला दर्रा आपका सिक्किम में स्थित है। चलिए दसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बोमडीला दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, कई बार एग्जाम में घूमता रहता है और कई बार हम लोग को मिलता रहता है ये question. Option A Sikkim, option B Manipur, option C Uttarakhand, option D Arunachal Pradesh. दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है। बोमडीला दर्रा भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थित है और इस दर्रे से तिब्बत जाने का मार्ग गुजरता है। तिब्बत जो कि इस समय चाइना का पार्ट है, चाइना ने कब्जा कर लिया था तिब्बत में 1950 के आसपास। चलिए ग्यारहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा सिक्किम राज्य में स्थित है? माना दर्रा एवं नीति दर्रा, नाथुला एवं जैलेपला दर्रा, सिपकीला एवं नियांगपा दर्रा, बुर्जिला एवं जोजिला दर्रा। तो दोस्तों अभी ऊपर आपने पढ़ा नाथुला दर्रा सिक्किम में स्थित है, तो इसके साथ जैलेपला दर्रा भी सिक्किम में स्थित है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, नाथुला एवं जैलेपला दर्रा सिक्किम में स्थित है। इन दोनों दर्रे से आपका तिब्बत जाने का मार्ग है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जम्मू से श्रीनगर का मार्ग किस दर्रे से होकर गुजरता है? जम्मू से श्रीनगर जाने का मार्ग किस रास्ते से होकर, किस दर्रे से होकर गुजरता है? Option A Zojila, option B Burzil, option C Banihal, option D Pir Panjal. तो सही आंसर है जी सी बनिहाल दर्रा। जम्मू से श्रीनगर का मार्ग बनिहाल दर्रे से होकर गुजरता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। किस पर्वतीय दर्रे से होकर भारतीय तीर्थयात्री मानसरोवर झील तथा कैलाश पर्वतीय घाटी के दर्शन हेतु जाते हैं? चारों ऑप्शन आपके सामने हैं और सही आंसर है सी माना दर्रा। दोस्तों इस पे एक इम्पॉर्टेंट अपडेट आई है, करंट अफेयर अपडेट। बीआरओ यानी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने एक 80 किलोमीटर की रोड तैयार की है उत्तराखंड में, जिससे आपको ये कैलाश मानसरोवर यात्रा आपकी काफ़ी सुगम हो जाएगी। पहले ये यात्रा करने में पाँच दिन का समय लग, समय लगता था, जो कि काफ़ी दुर्गम रास्तों से ट्रैकिंग के जरिए किया जाता था। अब वह समय घटकर आपका दो दिन रह जाएगा। और ये रोड बीआरओ ने बनाया है, अस्सी किलोमीटर लंबा रोड है, एग्जाम में काफ़ी पूछने के चांस काफ़ी ज़्यादा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? लिपुलेख उत्तराखंड, नाथुला अरुणाचल प्रदेश, रोहतांग हिमाचल प्रदेश, पालघाट केरल। चारों ऑप्शन के सामने है, इसमें से सुमेलित नहीं है जो वो आपको बताना है। और आप लोग अगर ऑप्शन बी के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है, नाथुला अरुणाचल प्रदेश में नहीं है, नाथुला आपका सिक्किम में पड़ेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तौगुप दर्रा भारत को किस देश के साथ जोड़ने वाली पर्वतीय मार्ग है? Option A Afghanistan, option B चीन, option C Pakistan, option D Myanmar. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं म्यांमार, तो आप लोग बिल्कुल सही है। तौबुक दर्रा भारत को म्यांमार के साथ जोड़ता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
खैबर का दर्रा कहाँ स्थित है? जो कि पहला ही क्वेश्चन था, उसमें मैंने आपको बताया था कि खैबर दर्रा की स्थिति क्या है और आप लोग के सामने वो क्वेश्चन आ गया है। एसएससी 2002 में पूछा गया, इधर भी कई बार क्वेश्चन पूछा गया है ये। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं पाकिस्तान, तो आप लोग बिल्कुल सही है, खैबर दर्रा आपका पाकिस्तान में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पालघाट निम्नलिखित में से किनके मध्य स्थित है? चारों ऑप्शन आपके सामने हैं, आप लोग आंसर करने का प्रयास करिए। R A S R T S दो हज़ार तेरह में क्वेश्चन पूछा गया है। अगर आप लोग ऑप्शन बी के साथ जा रहे हैं नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियाँ, तो आप लोग बिल्कुल सही है, पालघाट नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियों के मध्य स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा हिमाचल प्रदेश में स्थित नहीं है? चारों ऑप्शन आपके सामने हैं। अगर आप लोग ऑप्शन डी जेलेपला के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं, क्योंकि जेलेपला आपका सिक्किम में स्थित है। 19 का डी जेलेपला जो कि सिक्किम में स्थित है, हिमाचल प्रदेश में स्थित नहीं है। चलिए बीसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बुर्जिल तथा जोजिला दर्रा निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? Option A Himachal Pradesh, option B Jammu Kashmir, option C Sikkim, option D Uttarakhand. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन बी के साथ जम्मू कश्मीर के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। बुर्जिल तथा जोजिला दर्रा आपका जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। उत्तर पश्चिम में स्थित पर्वत है। Option A Aravalli, option B Vindhyachal, option C Hindu Kush पर्वत, ऑप्शन डी सतपुड़ा पर्वत। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं अरावली, तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। तो दोस्तों आज का क्वेश्चन आंसर का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। अगर आप लोग वीडियो अंत तक जो देखा है तो आप लोग के लिए काफ़ी लाभदायक है। भारतीय पर्वतीय दर्रों से जितने भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो मैंने सारे इसमें कवर कराए हैं। अगर आप लोग ने ये क्वेश्चन आंसर ढंग से पढ़ा है तो उम्मीद करता हूँ कि आने वाले एग्जाम में भारतीय पर्वतीय दर्रों से जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा आप लोग बड़े आराम से कर लेंगे। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। लास्ट में कहना चाहूँगा कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों के बीच इस वीडियो को शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा, और अपनी पढ़ाई को ब्रेक मत करिए, इसको चलते रहने दीजिए। रोज़ थोड़ा-थोड़ा पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए। लॉकडाउन में खुद को असहाय मत बना लीजिए, अपने आप को इस कंडीशन में ढालिए और पढ़ाई को जारी रखिए। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.